प्लेस ऑफ सप्लाई रिकैप शुरू होता है अब। यहां पर सेक्शन नंबर 7 से लेकर सेक्शन नंबर 14 तक आते हैं। संविधान के मुताबिक प्लेस ऑफ सप्लाई डिसाइड करने का जो अधिकार है वो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट को दिया गया है एक्सक्लूसिवली। इसी के चलते हुए इस चैप्टर के अंदर जो भी सेक्शंस आपके इस्तेमाल करे गए हैं वो आईजीएसटी के सेक्शंस यहां पर रखवाए गए हैं, ठीक है। उसके बाद में मैं आपको यहां पर बता देना चाहता हूं कि सेक्शन नंबर 7 ये कहता था कि अगर ओरिजिन एंड डेस्टिनेशन आपके, अ, टू डिफरेंट यूटीज में है, टू डिफरेंट स्टेट में है, टू डिफरेंट कंट्रीज में है, या एक स्टेट और एक यूटी में है तो उसे इंटर स्टेट बोलेंगे, अदरवाइज इंट्रा स्टेट उसे कहा जाएगा। साथ में एसईजेड जो कि एक डीम्ड फॉरेन टेरिटरी है, वहां पर एक वर्चुअल एक बॉर्डर बीच में आ जाता है, तो वहां पर अगर मूवमेंट करते हो एसईजेड को या एसईजेड से यहां मूवमेंट आता है तो उसे भी इंटरस्टेट मानकर चलेंगे। मतलब ओरिजिन डेस्टिनेशन के बीच में अगर कोई किसी प्रकार का फिजिकल या वर्चुअल बॉर्डर आया तो उसे इंटरस्टेट माना जाएगा। टूरिस्ट को यहां से सामान खरीद रहा है जो इंडियन एयरपोर्ट से अपना रिफंड क्लेम करेगा उसको भी इंटरस्टेट कहा जाएगा। इसके अलावा बाकी जो सिनेरियो बनेंगे उनको इंट्रा कहा जाएगा, जहां पर कोई किसी प्रकार का बॉर्डर बीच में नहीं आता है वहां पर इंट्रास्टेट कहा जाएगा। सेक्शन 8 में यह लिखा था। सेक्शन 9 में था कि जो टीडब्ल्यूआई का ओरिजिन और डेस्टिनेशन होता है उसे हम इंटरप्रेट करते हैं नियरेस्ट स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी के रेफरेंस में, ठीक है। फिर आया आपके जो प्लेस ऑफ सप्लाई डिटरमिन करते हैं, 10वां और 11वां है आपका गुड्स संबंधी। 10वां डोमेस्टिक की बात करता है, 11वां बात करता है आपसे यहां पर आकर भाई साहब इंटरनेशनल की। ऐसे ही सर्विस के संबंध में सेक्शन 12 और 13 आते हैं, जो कि इंटरनेशनल, अ, डोमेस्टिक के लिए सेक्शन 12 और इंटरनेशनल के लिए आपका सेक्शन नंबर 13 यहां पर काम आता है। सेक्शन नंबर जो 10 है उसके 5 हिस्से हैं, 10 1 1 के ए बी सी डी ई। पहले में बोलता है कि अगर गुड्स का मूवमेंट होता है तो जहां तक वो दौड़ लगा रहा है, जहां उसका डिलीवरी प्लेस है, वहां पर मानकर चलेंगे उसका कंजम्पशन प्लेस, उसका प्लेस ऑफ सप्लाई। दूसरा, अगर इसका मूवमेंट नहीं हो रहा है, नहीं मूवमेंट की बात नहीं, अगर इसका bill to ship to model है, डायरेक्ट डिस्पैच हो रहा है, कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, तो जहां निगाहें हैं निशाना भले ही वहां ना हो पर माना वहीं जाएगा निशाना। सो अकॉर्डिंगली जो नेक्स्ट बायर है आपका उसी के लोकेशन पर हम प्लेस ऑफ सप्लाई मानकर चलेंगे। अगर मान लीजिए तीसरा केस सी पॉइंट, अगर bill to ship to model आपका निकल कर आ रहा है, अ, नहीं नहीं sorry, sale and lease back transactions की बात करते हैं जहां पर गुड्स का मूवमेंट नहीं होता है, तो उस वाले मामले के अंदर हम बोलते हैं कि भाई साहब सुनिए हमारी बात, अगर मूवमेंट नहीं हो रहा तो जहां पर गुड्स की लोकेशन है, कैमरे का एग्जांपल मैंने आपको दिया था, जहां गुड्स की लोकेशन है वहीं पर उसका कंजम्पशन प्लेस ऑटोमेटिकली होगा ही होगा।
टेन वन डी के अंदर था अगर कहीं असेंबली इंस्टॉलेशन हो रहा है तो जहां पर असेंबली इंस्टॉलेशन हुआ है वहीं नेचुरली उसका कंजम्पशन प्लेस होगा और अकॉर्डिंगली वही प्लेस ऑफ सप्लाई बना दिया जाएगा। टेन वन ई के अंदर जो सामान बेचा जाता है यात्रा के दौरान, तो जहां से भी सामान ऑन बोर्ड लिया गया है तो वहां पर उसका प्लेस ऑफ सप्लाई मान लिया जाएगा। ग्यारहवां बोलता है इंपोर्ट के, इंपोर्ट ऑफ गुड्स के मामले में जो इंपोर्टर की लोकेशन है वहां पर प्लेस ऑफ सप्लाई होगा और जो एक्सपोर्ट का मामला है वह अब्रॉड वाली लोकेशन पर इनका, अ, प्लेस ऑफ सप्लाई बनाया जाएगा। फिर आता है सेक्शन नंबर बारह सब सेक्शन दो। यहां पर मैंने कहानी भी सुनाई थी, हमें इंडियन होने पर गर्व है, हमें सीए होने पर गर्व है। नागपुर गया था, होटल में ठहरा था, वहीं पर रेस्टोरेंट में खाना खाया, अगले दिन ट्रेनिंग दी, ट्रेनिंग से निवृत्त होकर इवेंट देखने के लिए वहां नागपुर में गए थे। इवेंट से बहुत सारा सामान भी खरीदा, शॉपिंग करी थी, इतना ज्यादा खरीद लिया कि एयरपोर्ट तक लाने के लिए सामान को छोटा ट्रक हायर करना पड़ा, खुद टैक्सी में आए थे। फिर हवाई जहाज में आके बैठ गए रिटर्न फ्लाइट के लिए, तो वहां पर हमने फ्लाइट में ही अपना डिनर किया, रात का खाना अपना वहीं खाया ऑन बोर्ड, एंड उसके बाद में हमने उनका वाईफाई भी इस्तेमाल किया जहाज में ही, लेकिन वो बहुत महंगा था, बैंक भी झटका ले गया था। रास्ते में तूफान आया था, पर गॉड हमारा इंश्योरेंस हो रखा था। तब से लेकर आज तक इस कहानी को हम कई बार सुना चुके हैं। इसका मतलब यह है कि यहीं से मैंने इसके सबसेक्शन जो बारह है इसके चौदह पॉइंट इसी कहानी में से निकाल दिए थे। सेक्शन नंबर ट्वेल्व सबसेक्शन वन, मुझे इंडियन होने पर गर्व है, यानी कि यह सेक्शन तभी लगेगा जब both the parties located in India होंगे। नंबर दो पर आए थे, ये अपना अपना था लाइक रेजिडरी प्रोविजन था, लाइक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट का मैंने एग्जांपल दिया था कि मुझे सी होने पर गर्व है। इसमें यह बताया गया था कि भाई साहब अगर जो रेसिपिएंट है उसके बारे में आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको रेसिपिएंट की लोकेशन नहीं पता है तो सप्लायर की लोकेशन पर ही प्लेस ऑफ सप्लाई मान लिया जाएगा। बिल्कुल ठीक है। हालांकि मैंने इसके थंब रूल और क्रक्स आपको सारे बता रखे हैं कि सेक्शन बारह में चूंकि दोनों पार्टीज इंडिया में हैं तो यहां झगड़ा अपनों में होता है, ठीक है। अपनों में होगा तो अपनों में कोई खींचातानी नहीं करवाएंगे कि हरियाणा और पंजाब में मैच करा दे कि रस्सी खींचने वाला कि ये खींच कि वो खींच, आपस में खींचेंगे तो मर जाएंगे। इनके हाथ में रस्सी दी ही नहीं, बल्कि रोटी सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने हाथ में ले ली कि हम डिसाइड करेंगे, हम परोस देंगे आपको, जिसको जितनी देनी होगी उतनी हम आपको दे देंगे, आप लड़िए मरिए मत। लेकिन सेक्शन थर्टीन में जब कोई एक पार्टी या दोनों पार्टी बाहर की होती है तो वैसे वाले मामले के अंदर हम क्या करते हैं कि अगर रोटी का इतना सा भी टुकड़ा हमारे फेवर में है तो पूरी रोटी को छीन लिया जाता है। छीनने में और परोसने में अंतर आता है। जब विदेशियों के साथ हमारी मुठभेड़ हो रही होती है तो वहां पर प्लेस ऑफ सप्लाई को छीनते हैं, और जब अपनों में देना होता है, विद इन the states बात हो रही होती है, तो यहां प्लेस ऑफ सप्लाई को परोसते हैं। ठीक है जी, वैसे करके यहां छीना झपटी नहीं होती है।
और दूसरी बात, नियम यह था सेक्शन 12 के अंदर कि भाई कोई क्लू देखिए, अगर क्लू मिलता है तो क्लू पर ही प्लेस ऑफ सप्लाई बना दिया जाएगा सर्विस का। सर्विस के केस में थोड़ा टिपिकल होता है as compare to goods place of supply देखना। और अगर बी टू बी है तो बी टू बी में सरकार को कोई आमदनी नहीं हो रही है, इसलिए ऑलवेज लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट ही निकल के आएगी। और बी टू सी ट्रांजैक्शन है तो फिर नेचुरली देखेंगे क्या निकल के आ रहा है, रेसिपिएंट की लोकेशन पकड़ेंगे, अगर वो पता है तो, अगर वो पता नहीं है तो सप्लायर की लोकेशन पर ही आकर रुक जाएंगे। 13 के अंदर क्या पाएंगे हम कि नॉर्मली वही प्रिंसिपल, रेसिपिएंट की लोकेशन पता तो ठीक, नहीं तो सप्लायर की लोकेशन, बी टू बी जैसा मसला होगा नहीं। और अगर कहीं कोई क्लू नजर आ रहा है आपको तो उस क्लू को ऊपर देख लीजिएगा, कहीं दिख जाए, जैसे कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी होती है तो वो दिख जाती है कि जहां पर आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी सिचुएटेड होती है वहीं पर कंस्ट्रक्शन की सर्विस आपकी कंज्यूम हुई मानी जाती है। तो 12 हमने पढ़ लिया, 12 1 हो गया, 12 2 हो गया, फिर 12 3 आते हैं। तो मैं स्टोरी से लिंक करता हूं, मुझे इंडियन होने पर गर्व है, सी होने पर गर्व है। नागपुर गए थे हम ट्रेनिंग देने के लिए जीएसटी पर, तो वहां होटल में जाके ठहरे थे, मतलब कि हमें like immovable property linked service की बात करता है 12 3 के अंदर। उसमें यह बताया जाता है पहली बात, जहां पर प्रॉपर्टी लोकेटेड और इंटेंडेड टू बी लोकेटेड है वो लेके चलेंगे। मल्टीपल स्टेट इन्वॉल्व है तो रीजनेबल बेस पर आकर हम उनमें एलोकेशन कर देंगे। और अगर मान लीजिए दोनों पार्टी जैसे यहीं की हैं और प्रॉपर्टी अगर बाहर की हो तो यहां पर यू टर्न दे दिया जाएगा और जो प्लेस ऑफ सप्लाई है वो रेसिपिएंट के लोकेशन पर लाके छोड़ दिया जाएगा, बाल पकड़ के घसीटते हुए यहां पर लेकर आएंगे। Is it okay? Yes sir. उसके बाद मैंने रेस्टोरेंट में वहीं खाना खाया था। रेस्टोरेंट की सर्विस हो, हेल्थ केयर की सर्विस हो, पर्सनल ग्रूमिंग की सर्विस हो, इस प्रकार की वो सर्विस जहां पर इंडिविजुअल ही सर्विस ले सकता, actual recipient is the individual, तो उनमें परफॉर्मेंस प्लेस का बताया गया था कि जहां पर वो परफॉर्म की जा रही है वहां पर उनको माना जाएगा। ये 12 4 था। यहां B to B, B to C जैसी कोई बात नहीं करी जा रही होती है क्योंकि रेसिपिएंट को इनका क्रेडिट मिलना ही नहीं होता। जहां पर क्रेडिट मिलने के चांस होते हैं वहां पर देखते हैं बी टू बी और बी टू सी, यहां पर वैसा कुछ नहीं, तो ऑलवेज परफॉर्मेंस प्लेस पर ही निकलकर आएगा। इनका क्रेडिट सेक्शन 17 सबसेक्शन 5 के द्वारा ब्लॉक्ड होता है। फिर बात करते हैं सेक्शन 17 सबसेक्शन 6 की। ट्रेनिंग में हम चले गए थे तो वहां पर नहीं, नहीं चौथा हो गया, पांचवें, पांचवें के अंदर हमारी बात थी लाइक ट्रेनिंग को लेकर मालिक, और उसमें यह बताया गया था साहब कि जो भी हम अपनी ट्रेनिंग ट्रेनिंग दे रहे हैं आगे चल के, तो उसमें अगर वो बी टू बी पोजीशन आ रही है फिर तो रेसिपिएंट की लोकेशन, और अगर बी टू सी है तो जहां पर एक्चुअल परफॉर्मेंस दे रहे हैं वहीं पर यह बात कर ली जाएगी। फिर हम ट्रेनिंग के बाद एग्जीबिशन में गए थे। छठवां सातवां पॉइंट हमारा एग्जीबिशन से संबंधित है। छठवें में आता है हमारा इवेंट के अंदर एक एडमिशन यानी टिकट जो होती है, तो वो जो टिकट ली जा रही है उसका रेसिपिएंट को कभी भी आईटीसी नहीं मिलेगा, सेक्शन 17(5 के द्वारा ब्लॉक्ड है। तो वैसे मामले के अंदर हमें क्या करना होगा मालिक कि <clears throat> कि वहां पर आकर तो एक्चुअल में बोल देंगे जहां भी इवेंट की लोकेशन है, जहां भी परफॉर्म की जा रही है, उस लोकेशन पर आपकी कंजम्पशन प्लेस आ जाएगा। लेकिन अगर इवेंट लिंक्ड सर्विस है तो इसका रेसिपिएंट को आईटीसी मिल सकता है। तो यहां B to B, B to C की बात कर ली जाएगी कि बी टू बी तो रेसिपिएंट की लोकेशन और अगर बी टू सी है तो इवेंट की लोकेशन यहां पर आ जाएगी। इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात थी, अगर इवेंट मल्टीपल स्टेट्स में आ रही है तो वहां रीजनेबल बेस लेकर उसको एलोकेट किया जाएगा। और अगर मान लीजिए दोनों पार्टी यहीं की है और इवेंट बाहर की जा रही है तो फिर उसे घसीटते हुए रेसिपिएंट की लोकेशन पर लाके खड़ा कर दिया जाएगा। फिर इवेंट के बाद हमने शॉपिंग की थी और सामान लेकर ट्रक से सामान लेके गए थे और खुद उसमें आए थे, टैक्सी में आए थे। तो बारह आठ और बारह नौ गुड्स ट्रांसपोर्टेशन और पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन की बात करने के लिए जा रहे हैं। तो यहां पर क्रेडिट मिल जाता है गुड्स ट्रांसपोर्टेशन पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन दोनों का सामने वाली पार्टी को। तो अगर ये बी टू बी है तो रेसिपिएंट की लोकेशन, और अगर ये बी टू सी है तो फिर यहां पर हम देखते हैं कि जो भी गुड्स ट्रांसपोर्टेशन में जो भी लोडिंग पॉइंट होता है, पिकअप पॉइंट होता है गुड्स का, वो लिया जाता है। लेकिन अगर चूंकि दोनों पार्टीज यहां इंडिया में ही है बट गुड्स आपका विदेश में जा रहा है तो एक्सपोर्ट हो रहा है, तो एक्सपोर्ट के संबंध में भाड़े पर जीएसटी नहीं आना चाहिए। तो ऐसे वाले मामले में बोल दिया कि जहां पर गुड्स का डेस्टिनेशन है वहीं पर सर्विस का डेस्टिनेशन मान के चलेंगे, मतलब हमें जीएसटी उस पर नहीं चाहिए होगा। पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन के अंदर जहां से भी आपकी यात्रा शुरू हो रही है, जो आपका बोर्डिंग पॉइंट है वो यहां पर कंसिडर किया जाता है। अगर बी टू बी है तो रेसिपिएंट की लोकेशन आएगी। लेकिन अगर बोर्डिंग पॉइंट पता ही ना हो तो कि आप कहीं से भी बैठ सकते हो, कोई कॉन्टेस्ट वगैरह में आपने कोई टिकट वगैरह जीत लिया है तो, तो फिर वो रेजिडुअरी प्रोविजन में आ जाएगा, जहां पर रेसिपिएंट की लोकेशन या सप्लायर की लोकेशन एज the case में भी अपना रखवाया जाए। उसके बाद ऑनबोर्ड सर्विस की बात करते हैं, क्योंकि मैं जहाज में बैठ गया, वापसी के समय मैंने डिनर वहीं पर लिया था, ऑनबोर्ड की बात करी गई थी। उसमें बोलते हैं कि भाई साहब जहां से भी जहां से भी मैं चढ़ा हूं, जहां से भी पैसेंजर ऑन बोर्ड हुआ है, वहां पर उसका प्लेस ऑफ सप्लाई माना नहीं, सॉरी नहीं नहीं इसमें first departure, first departure point of the conveyance, जहां से कन्वेंस चला है, जहां से जहाज उड़ा है। जैसे मान लीजिए जहाज दिल्ली से बैंकॉक जा रहा है, लेकिन मैं बैठा था बॉम्बे से, तो यहां पर जो ऑनबोर्ड सर्विस है उनका जो प्लेस ऑफ सप्लाई है वो यहां दिल्ली में लिया जाएगा। टेलीकम्युनिकेशन सर्विस की बात करते हैं, चेक करो क्या कोई फिक्स डिवाइस इन्वॉल्व है, लाइक कोई छतरी वतरी, कोई राउटर वगैरह अगर है तो प्लेस ऑफ सप्लाई वहां पर होगा। दूसरा, अगर ऐसी कोई फिक्स डिवाइस नहीं है तो पोर्टेबल डिवाइस है, हाँ पोर्टेबल डिवाइस में कनेक्शन कैसा, पोस्टपेड है प्रीपेड। अगर पोस्टपेड है तो बिलिंग एड्रेस, अगर प्रीपेड है तो जहां भी रिचार्ज कराया, ऑनलाइन रिचार्ज कराया है तो रेसिपिएंट की लोकेशन आपकी आ जाती है। मल्टीपल लोकेशन अगर इन्वॉल्व हो रही हैं तो वैसे वाले मामले के अंदर एक रीजनेबल रेशियो लेंगे और उसमें एलोकेट इसको करवा दिया जाएगा। मैंने वाईफाई की सर्विस ली थी, उसके बाद में फिर हमने पाया कि वाईफाई बड़ा महंगा था। बैंकिंग वगैरह की सर्विस की बात की गई कि अगर रेसिपिएंट पता है तो रेसिपिएंट की लोकेशन, नहीं तो फिर बैंक की लोकेशन पर वहां लिया जाता है, वैसे बात करके चलते हैं। उसके बाद में फिर हमने बात की कि भैया इंश्योरेंस की सर्विस की बात करते हैं तो चाहे बी टू बी हो चाहे बी टू सी हो, दोनों ही मामलों के अंदर रेसिपिएंट की लोकेशन यहां पर आ जाती है। फिर बारह चौदह की हमारी चर्चा होती है कि एडवर्टीजमेंट की सर्विस गवर्नमेंट को देते हो तो बेसिकली मल्टीपल स्टेट के अंदर ये फॉल करती है और वहां पर एक रीजनेबल रेशियो लिया जाता है। आईजीएसटी रूल्स के अंदर रेशियो बताया गया है कि भाई अगर इंटरनेट से दी जा रही तो नंबर ऑफ सब्सक्राइबर के आधार पर देख लो, टीवी के थ्रू है तो नंबर ऑफ व्यूअर्स के आधार पर देख लो, पंफलेट वगैरह तो कितने डिस्ट्रीब्यूट किए गए किस स्टेट के अंदर, होर्डिंग अगर है तो होर्डिंग के थ्रू एडवर्टीजमेंट की सर्विस दी जा रही है तो किस स्टेट में कितने होर्डिंग आए, तो इसके रीजनेबल आधार पर हम यहां पर इसको एलोकेट करके चलते हैं मल्टीपल स्टेट्स के अंदर। उसके बाद में सेक्शन नंबर थर्टीन आपका आया था। थर्टीन के अंदर भी सारी बातों को हम देख के चलते हैं कि कहां पर क्या लिखा हुआ है। रेजोल्यूटरी प्रोविजन इसका भी यही बोलता है थर्टीन का, यहां बी टू बी जैसी कोई बात नहीं होगी। ऐसे मान के चलिए सेक्शन ट्वेल्व को ट्रिम कर दिया गया है, ठीक सर जी। तो रेजोल्यूटरी प्रोविजन बोलता है कि रेसिपिएंट की लोकेशन पता है तो वो लेके चलेंगे, रेसिपिएंट की लोकेशन नहीं पता है तो फिर सप्लायर की लोकेशन को ही यहां पर पकड़ लिया जाएगा। इमूवेबल प्रॉपर्टी के संबंध में सिर्फ एक बात है, where the immovable property is located और इंटेंडेड टू बी लोकेटेड। फिर बात करते हैं परफॉर्मेंस बेस्ड सर्विस की चर्चा यहां पर करी जाती है। इसमें आती है कि गुड्स पर सर्विस दी गई या गुड्स से सर्विस दी गई। जुबान पर लगी हुई चोट सबसे जल्दी ठीक होती है, जुबान से लगी हुई चोट जिंदगी भर ठीक नहीं होती। अगर गुड्स पर सर्विस दी जा रही है तो ये आपका थर्टीन थ्री ए लगा दिया जाएगा, और जहां पर गुड्स की लोकेशन है या जहां पर गुड्स एक्चुअली आपका था या जहां पर सर्विस परफॉर्म की जा रही है वहां पर इसका आ जाएगा आपका परफॉर्मेंस प्लेस जो है वो यहां पर इसका प्लेस ऑफ सप्लाई बना दिया जाएगा। लेकिन अगर गुड्स टेम्परेरीली इंपोर्ट किया जाता है, यहां जॉब वर्क रिपेयर एटसेट्रा किया जाता है and without put to use या पुट टू यूज किया भी तो टेस्टिंग वेस्टिंग के लिए और वो गुड्स वापस चला जाता है, तो ऐसे वाले मामले के अंदर कस्टम के सेक्शन पच्चीस ए के मुताबिक ना तो इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी ना इसके ऊपर आईजीएसटी आएगा गुड्स के ऊपर। और जब गुड़ पर ही जीएसटी नहीं है तो भला गन्ने पर जीएसटी क्यों आएगा? तो यहां जो सर्विस दी जा रही है इसके संबंध में उस सर्विस पर भी जीएसटी नहीं आना चाहिए, इसलिए प्रोवाइजो क्रिएट किया और बोला कि थर्टीन थ्री ए में फॉल नहीं करेगा बल्कि इसे रेजिडुअरी प्रोविजन में ले जाएंगे, उसके चलते हुए रेसिपिएंट की लोकेशन पर फेंक के मारेंगे जिससे कि इस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। आगे हमने बात करी थी यहां पर आकर कि साहब इंडिविजुअल संबंधी, मतलब ये कि सर्विस लेने वाला एक्चुअली जो रेसिपिएंट है वो एक इंडिविजुअल हो, हालांकि रेसिपिएंट जो person liable to pay consideration that may be individual और may not be an individual वो हो, और सर्विस ऐसी हो जहां पर इंडिविजुअल की physical presence with the supplier मौजूद हो, वैसी वाली हम बात करते हैं। तो ऐसे वाले मामले में जहां पर भी सर्विस एक्चुअल में प्रोवाइड कराई जा रही है वहां पर इसका परफॉर्मेंस जो दी जा रही है वहां पर इसका प्लेस ऑफ सप्लाई काउंट किया जाएगा। आगे बात करते हैं इवेंट लिंक्ड के अंदर, सीधी बात लोकेशन ऑफ द इवेंट यहां पर आपकी बन जाएगी।
मल्टीपल लोकेशन इंटरनेशनली, इसमें बोलता है कि देखिए सीधी बात यह है कि जब झगड़ा देश और विदेश दोनों में हो तो वहां पर छीन लिया जाता है। अगर सर्विस मान लीजिए आपके इमूवेबल प्रॉपर्टी और परफॉर्मेंस बेस्ड या इवेंट वाली में से कोई एक है, मल्टीपल लोकेशन जिसमें से एक लोकेशन इंडिया में भी है, अगर इतनी सी भी सर्विस इंडिया में दी गई तो पूरी सर्विस को छीन लिया जाएगा, पूरी सर्विस का प्लेस ऑफ सप्लाई इंडिया में रखवा दिया जाएगा, ऐसा बोलता है थर्टीन सिक्स। तो ये होता है छीनना कि मेरे हाथ में रोटी आप उसे छीन ले गए। दूसरा होता है कि मैंने परोस दी कि आपने छीना नहीं बल्कि मैंने आपको आराम से बिठाया और उसमें से टुकड़े तोड़ तोड़कर मैंने आपको दे दिए हैं। तो विदेशियों से रोटी छीनते हैं और छीन कर अपने स्टेट्स के अंदर हम परोस देते हैं, बांट देते हैं। तो अगर मान लीजिए बाहर से छीन तो लिया, अब थर्टीन सेवन बोलता है कि अगर मल्टीपल स्टेट्स अपने इन्वॉल्व हो तो क्या करोगे, तो उसको अपना अपना टुकड़ा तोड़कर परोस दिया जाएगा, स्टेट हमसे छीनेंगे नहीं, हम उनको परोस देंगे, ऐसे वहां पर बोला जाता है। गुड्स ट्रांसपोर्टेशन में बोला गया डेस्टिनेशन ऑफ गुड्स, इसलिए बोला गया क्योंकि हम इंपोर्ट पर चाहते हैं, इंपोर्ट के संबंध में चाहते हैं कि जीएसटी लगे भाड़े पर, एक्सपोर्ट पे चाहते हैं ना लगे। तो इन्होंने जो ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस है वो इसी से लिंक कर दी कि इंपोर्ट के संबंध में यहां होगा प्लेस ऑफ सप्लाई, एक्सपोर्ट के संबंध में वहां होगा जहां गुड्स का डेस्टिनेशन रखवाया जाएगा। ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर के अंदर बोर्डिंग प्लेस आपका आ जाता है। ऑनबोर्ड सर्विसेज के अंदर वो बोलता है कि first departure point of the conveyance की हम चर्चा अपनी यहां पर करके चलते हैं मालिक। और टेलीकम्युनिकेशन सर्विस के लिए यहां पर कुछ भी बताया नहीं गया है। उसके बाद में स्पेसिफाइड सर्विस की बात आती है। अगर इसको स्पेसिफाइड सर्विस कैटेगरी के अंदर नहीं रखा जाता तो शायद सिचुएशन कुछ और हो सकती थी, बट सरकार यहां पर जीएसटी रिकवर करना चाहती थी, इसलिए स्पेशली बोला गया कि बैंकिंग सर्विस भले अकाउंट होल्डर को दी जा रही हो, भले रेसिपिएंट की लोकेशन पता हो, पर ऐसी की तैसी, उसके बावजूद भी हम इसे यहीं पर सप्लायर की लोकेशन पर मान के चलेंगे, because we want GST at this moment. उसके बाद में आया था इंटरमीडिएरी, जो बिचौलिया आदमी होता है। अगर गुड्स इंडिया में आता है और जो मार्केटिंग एजेंसी विदेशी गुड्स की वो इंडिया में अपना काम कर रही है, तो जो भी एजेंट अपना कमीशन कमा रहा है उसके ऊपर भी जीएसटी लगना चाहिए, तो प्लेस ऑफ सप्लाई सप्लायर की लोकेशन ही रखी जाएगी। और हायरिंग ऑफ मोटर व्हीकल्स की बात करते हैं, उनके संबंध में भी सप्लायर की लोकेशन ही रहेगी, लेकिन इसमें आप हवाई जहाज को छोड़ देंगे और वेसल को यहां छोड़ देंगे, इनके लिए रेजिडुअरी प्रोविजन अपना लगाया जाएगा। मैंने हर चीज, छोटी से छोटी चीज को लॉजिक देकर समझाया है। आज ये तीसरा लेक्चर ले रहा हूं मैं प्लेस ऑफ सप्लाई के ऊपर मालिक, ठीक है। तो मुझे बताइएगा जरूर ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया। समझ में नहीं, दिमाग की नस नस में ये समाया है कि नहीं समाया। मैंने अपना बेस्ट दिया है मालिक, ठीक है साहब। उसके बाद में आगे बात करते हैं, इंश्योरेंस जैसे यहां पर कोई बात नहीं है। ओइडार संबंधी बातें हैं थर्टीन ट्वेल्व के अंदर, उसका है लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट, और ओइडार के यहां पर एक आपका सेक्शन भी आता है, सेक्शन नंबर फोर्टीन भी आता है, वो अब हम करने के लिए जा रहे हैं प्रॉपर लिंकेज के साथ में। दो तीन पेज की लिंकेज है प्रॉपर ओइडार के, ठीक है। ओइडार एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं हर चैप्टर में आपको थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा।
तो मैं जगह जगह पर इसे पेंडिंग करूं, इसलिए मैं एक काम करता हूं, मैं आज ही इसे खत्म कर देता हूं, मैं आज ही इसका पूरा कल्याण कर देता हूं कि भैया ले बात खत्म हुई, ऐसे इसका मैं ट्रीटमेंट दे देता हूं मालिक। तो आइए जरा, OIDAR जितने पर पूरा जीएसटी में लिखा हुआ है उस सारे को हम यहां पर निचोड़ देते हैं कि क्या मतलब है OIDAR का, क्या सर्विस है, क्या सप्लाई है, क्या सीन है। ये जो OIDAR का चैप्टर है ये सबसे आखिर का चैप्टर है, सबसे आखिर का चैप्टर, सबसे आखिर का। अब सबसे आखिर का चैप्टर कौन सा है मैं निकालता हूं। सबसे आखिरी चैप्टर जीएसटी में, नॉट ओनली एक बुक में नहीं कह रहा मैं, जीएसटी में सबसे आखिर का चैप्टर है। निकाले? हाँ जी निकालो, रुको जरा, मुझे निकालना पड़ेगा, मुझे थोड़ा समय दीजिए, मैं निकालता हूं इसे, ठीक है, मुझे अब थोड़ा समय दो। यस, मैंने कर दिखाया। अब यहां पर आप बताइए, आप क्या बताओगे, मैं बताऊंगा जो बताऊंगा। आ जाओ। सबसे जीएसटी में सबसे आखिर का चैप्टर OIDAR, सबसे आखिर का चैप्टर। OIDAR की full form online, online information database access और तीसरा रिट्रीवल सर्विसेज। तीन कंपोनेंट हैं इसके। आराम से देखेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। तो पहले समझते हैं कि ये है क्या चीज। तीनों कंपोनेंट ये रहे, online information, database access and retrieval services. हम इसको ऐसे पढ़ रहे हैं जैसे कि जो सप्लायर है वो विदेशी आदमी है और जो रेसिपिएंट है वो एक इंडियन है। ऑनलाइन इंफॉर्मेशन सर्विस होती क्या है एग्जैक्टली है? ऑनलाइन इंफॉर्मेशन, और जैसे मान लीजिए आपने भारत मैट्रिमोनियल पर या शादी डॉट कॉम पर कोई आपने वो बना रखा है, क्या बोलते हैं, लाइक प्रोफाइल बना रखा है अपना। हाँ सर बना रखा है। आपने स्पेसिफिकेशंस अपने बारे में दिए होंगे, आप कौन हैं, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आपकी हाइट कितनी है, जो भी जैसे भी है। फिर आपसे स्पेसिफिकेशंस पूछे गए होंगे कि भाई आपको कैसा जीवन साथी चाहिए, भाई ऐसा होना चाहिए। फिर वहां पर जो सॉफ्टवेयर है वो एक ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर है, वहां कोई पंडित जी नहीं बैठे होते हैं, वो मैच मेकिंग करेंगे कि भैया इस बच्चे को इस तरह का जीवन साथी चाहिए, तो कौन है ऐसा, तो उसकी मैच मेकिंग कराकर उसको डिटेल भेज देते हैं, मेल्स भेज देते हैं कि भैया ये लीजिए मेल पकड़िए। हमने भी कर रखा था, बनाया था अपना, इवन सीए बनने से पहले ही अपना बना दिया था और क्वालिफिकेशन सीए दिखाई थी। देखे तो सही कि सीए के बनने के बाद हमारे कैसे रिश्ते आएंगे, ये देखने के लिए हमने किया था। तो हम वहां देखना चाहते थे कि फोटो कैसा आया भाई साहब, जो मैच मेकिंग बना के दिया है वो फोटो कैसा आया, तो फोटो जैसे क्लिक करना चाहते तो कहता था पैसे लाओ, पैसे थे नहीं स्टाइपेंड में, इतने पैसे थे नहीं कि भाई वहां पर वो पैसे दे सके, पैकेज ले सके। खैर मेरा कहने का मतलब यह है कि वो हमें अपना पूरा वेयर हाउस नहीं सौंपते थे। हमसे ये नहीं कहा कि भैया जाओ, ये रहा हमारे पास लाखों लाखों लोगों का प्रोफाइल है, ये पूरा वेयर हाउस है, घुस जाओ और जो मर्जी पसंद आए पसंद कर लो और खुद ही ले जाओ, ऐसा नहीं है। वो लाखों करोड़ों का डेटाबेस मुझे नहीं दे रहा, वो कह रहा कि रेलिवेंट दूंगा, तुम्हें जो चाहिए सब तुम्हें दूंगा, दुकान के बाहर खड़े रहो, दुकान के अंदर नहीं आना। ये कोई सुपर स्टोर नहीं है कि तुम अपने आप घुस गए और जो सामान चाहिए निकाल के ले आए। ये लाला की छोटी सी दुकान है, बाहर खड़े हो सड़क पर, जो चाहिए बताओ, अपने आप निकाल के दे देंगे, दुकान में नहीं घुसने दिया जाएगा। तो ये है online information, you will get only relevant information. एक होता है डेटाबेस एक्सेस, ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कि सुपर स्टोर में घुस जाना कि जो चाहिए भैया पूरा वेयर हाउस पूरा डेटाबेस तुम्हारे सामने है, जो चाहिए ले लो। जैसे कि आपकी <clears throat> वेबसाइट होती है ना, टैक्स मैनेजमेंट इंडिया हो गई है ना, टैक्समैन हो गई, इनकी वेबसाइट आती है लीगल कंटेंट वाली कि डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स आपको जो जैसे देखना है जो करना है वो आप कीजिए, आपकी मर्जी, पूरा डेटाबेस आपके हवाले कर दिया जाता है। These are called database access services. जैसे टैक्स मैनेजमेंट इंडिया बीस हजार का पैकेज देता है साल भर का, ठीक है, वैसे करके। और <clears throat> ऑनलाइन गेमिंग हो गई, पूरी वेबसाइट आपके सामने है, लाखों हजारों जो आपको चाहिए सबको आपके सामने है, जो मर्जी सुनिए। Online music, e movies, books वगैरह, ये पूरा डेटाबेस आपके हवाले कर देते हैं कि भैया ये है आपका। समझ में आ गई बात? तो ये जो डेटाबेस है it's like a super store कि जहां आप दुकान में घुस जाते हैं अंदर और जो चाहिए आप निकाल लाते हैं। ये है लाला की दुकान, ये है लाला की छोटी सी दुकान दरअसल, कि जो चाहिए सड़क पे खड़े रहो, वो बता दो, वो आपका बाहर निकाल के सामान दे देगा। अंतर समझ में आ गया? यस सर। आगे रिट्रीवल सर्विसेज। रिट्रीवल सर्विस मतलब डेटा बैकअप सर्विसेज की यहां पे बात करते हैं हम लोग। ये इधर घूम गया, ये नहीं आना चाहिए था। जो डेटा बैकअप की सर्विसेज होती है उनकी बात यहां पर करी जाती है। क्लाउड सर्विस हो गई, जैसे आप बड़ा एक बेस्ट एग्जांपल दूं आपको, अगर मोबाइल फोन चेंज करना है और अपने कॉन्टैक्ट अपनी डिटेल्स जो पुराने मोबाइल में थी नए में लेकर आनी है, तो वो आप क्लाउड माध्यम से ले आते हो। आपका जो सारा का सारा डेटा होता है सर्वर पर लोड होता है और नई डिवाइस के अंदर आप उसे रिट्रीव कर सकते हो, डेटा को रिट्रीव कर सकते हो, ठीक है। यस सर। व्हाट्सएप मैसेज वगैरह जो आपके होते हैं, मेरे पुराने मोबाइल में था, मैंने हटाया, व्हाट्सएप नए में डाला, तो क्या मैं डेटा को रिट्रीव करता हूं? बैकअप, डेटा बैकअप यार, हाँ वही है, डेटा बैकअप सर्विसेज आपकी कही जाती हैं। तो ये है online information, database access and retrieval services, this is called OIDAR, right? या इसके प्लेयर कौन है? अगर मैं इंटरनेशनल लेवल पे बात करके चलूं तो इनका प्लेयर कौन है बाहरी? Zapak dot com, Netflix, YouTube, Google, Setmax, Visa, Amazon web services, Amazon web services, Gaana dot com, ये सब हैं।
इन OIDAR SERVICES की खूबी क्या होती है? खूबी ये होती है कि यार ये ऑटोमेटेड होती हैं, फुल्ली ऑटोमेटेड, मतलब ह्यूमन इंटरवेंशन ना के बराबर होता है। जब आप ई मूवीज देखते हो ऑनलाइन तो यार वो मूवी को चला नहीं रहा, प्ले नहीं कर रहा कोई, जैसे सिनेमा हॉल में प्ले करते कि भाई प्ले कर दिया आपके लिए, वो आप चलाई खुद देखिए, फुल्ली ऑटोमेटेड होती है वो, मिनिमम ह्यूमन इंटरवेंशन यानी कि वेब बेस्ड सर्विसेज होती हैं। दूसरी बात, इनमें इंटरनेट निरंतर चाहिए होता है, निरंतर चाहिए होता है, कंटिन्यूअस चाहिए होता है। ये वैसे नहीं होते कि डाउनलोड कर लिया बाद में देख लिया, लगातार इंटरनेट चाहिए। जहाँ इंटरनेट रुका वहीं पर आपकी सर्विस भी रुक जाएगी। मूवीज देखते हो, ऑनलाइन मूवी देखते हो तो जहाँ पर आपका इंटरनेट रुका वहीं पर रुक जाता है, वो डाउनलोड करके नहीं रखता, वो इंटरनेट के साथ ही चलता है। शोले मूवी नहीं कहता बसंती जब तक तेरी, तेरे पैर चलेंगे तेरे यार की साँसें चलेंगी। बसंती जब तक तेरे पैर चलेंगे, जब तक तू नाचेगी तेरे यार की साँसें चलेंगी। अगर तेरे पैर रुके तो तेरे यार की साँसें खत्म। मतलब ऐसे जैसे इंटरनेट से जोड़ दी हो, साँसें पैरों से जोड़ दी हैं, साँसें पैरों से जोड़ दी। ऐसे यहाँ पर कि जब तक इंटरनेट चलेगा ये मूवी चलेगी, ये सर्विस चलेगी, जैसे इंटरनेट बंद होगा। लेकिन क्या सर, मैंने माना, माना OIDAR के लिए इंटरनेट मैंडेटरी है, लेकिन क्या हर वो सर्विस जिसमें इंटरनेट चाहिए होता है क्या वो सब OIDAR है? जी नहीं, ऐसा तो मैंने नहीं कहा। सोना पीला होता है बट हर पीली चीज सोना नहीं होती। OIDAR के लिए इंटरनेट मैंडेटरी है बट हर वो सर्विस जिसके लिए इंटरनेट मैंडेटरी है वो OIDAR नहीं हो सकती है। यस सर। तो ये सब यहाँ पर आ जाते हैं अपने। तो अमेजॉन पर ये OIDAR नहीं है कि सेल वेल हो रही है, ये सब हो रहा है ऑनलाइन then play. OIDAR क्या है? फुली ऑटोमेटेड है, ऑनलाइन स्ट्रीमिंग है, इंटरनेट मैंडेटरी होता है और एक प्रकार से वेब बेस्ड सर्विसेज हैं। पहले बताइए OIDAR समझ में आया कि नहीं आया? हाँ बोलो, हाँ हाँ सर जी आ गया है। अब OIDAR आपको समझ में आ गया है मेरे बच्चा, मेरे कबूतर, तो अब इसमें सुन तू आगे आगे सर जी क्या बतलाओगे, बता रहे हैं, रुको जरा। आगे इसमें जो सीन निकल के आएगा भाई वो इस प्रकार से है। दो केस बनाऊँगा, एक केस होगा बड़ा आसान बड़ा शानदार सा होगा, केस नंबर एक करके। <clears throat> केस नंबर एक है जहाँ पर रेसिपिएंट आदमी एक रजिस्टर्ड पर्सन होता है, जहाँ पर रेसिपिएंट एक रजिस्टर्ड पर्सन होता है और ये आसान केस है। और एक आएगा आपका इसमें केस नंबर दो करके, जहाँ पर कि आपका रेसिपिएंट आदमी जो होगा वो एक अनरजिस्टर्ड पर्सन होता है। ये केस टू निकल के आता है, सारी टेक्निकलिटी दूसरे केस में फंसी हुई है, ठीक है, यस सर। <clears throat> आओ जरा, तो अगर कोई इंडियन रजिस्टर्ड पर्सन OIDAR की सर्विसेज बाहर से इंपोर्ट करता है तो क्या होगा? बी नेचुरल। तो यहां आपको कोई भी हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं है, कोई उंगली को टेढ़ी करने की जरूरत नहीं है, सीधी उंगली से ही घी निकलेगा। ऑब्जेक्टिव ध्यान रखना, OIDAR के संबंध में सरकार कहती है कि अगर OIDAR की सर्विस इंपोर्ट की जाती है तो जीएसटी हर हाल में चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा सेक्टर है ये और हम कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे कि बिना जीएसटी के हम रह पाए। हर हाल में हमें जीएसटी यहां चाहिए, मतलब चाहिए, that's it my dear. ठीक है, अच्छा, या तो सीधी उंगली से घी निकलेगा या टेढ़ी उंगली से घी निकलेगा। तो पहले वाले केस में बता दूं, घी सीधी उंगली से ही निकल आएगा, इसमें उंगली को टेढ़ी नहीं, उंगली उंगली को टेढ़ा नहीं करना पड़ेगा, आराम से निकलेगा। कैसे भला? OIDAR की सर्विस है, इंपोर्ट की जा रही है, 20 लाख रुपए की है, सप्लायर यूएसए का वीजार है और रेसिपिएंट इंडिया के अंदर एल्डाइंसी है जो कि एक रजिस्टर्ड पर्सन है। ठीक है जी, सबसे पहली बात जिसकी हम बात कर रहे हैं वो गुड्स है कि सर्विस है? सर सर्विस है, वेरी गुड। क्या ये घटना सप्लाई भी है? Practically it's a import of service basically, और इंपोर्ट ऑफ सर्विस आपकी बन जाती है क्या? सप्लाई बन जाती है दो तरीके से। अगर वो कंसीडरेशन के साथ में है, अगर हरी हरी पत्तियां जा रही हैं तो थोड़े छींटे यहां भी गिरा दो, फिर तो ऑलवेज वो आपकी सप्लाई बनेगी अगर फॉर ए कंसीडरेशन है तो। लेकिन अगर कंसीडरेशन नहीं होता है, एफओसी है, तो वह निर्भर करता है कि वो रिलेटेड पार्टी से ली गई हुई हो या डीम डिस्टिंक्ट से ली हुई हो, बिजनेस पर्पस के ली हुई हो, इस तरह की बातें होती है। लेकिन अगर कंसीडरेशन साथ में है तो चाहे बिजनेस पर्पस हो चाहे पर्सनल पर्पस हो, एस वो ऑलवेज आपकी यहां पर बनती है सप्लाई। तो लिखा है फॉर कंसीडरेशन है तो पर्पस बिजनेस हो या फिर पर्सनल हो, सप्लाई बनेगी। एफओसी है और फ्री ऑफ कॉस्ट है तो फिर यहां पर बिजनेस पर्पस रिलेटेड से लिया है या फिर डीम डिस्टिंक्ट पर्सन से लिया है डीडी से, तो उसको सप्लाई बना दिया जाता है। Is it okay? या नेचर ऑफ सप्लाई क्या होगा? सप्लायर बाहर बैठा हुआ है, रेसिपिएंट यहां बैठा हुआ है, ठीक है जी। तो ऑब्वियसली बात है इसमें सेक्शन 13 लगाया जाएगा और OIDAR के लिए सेक्शन 13 12 लगता है। अभी हम पढ़ के आए थे सेक्शन 13 12, जहां लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट बोलेगा। लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट इंडिया में है, दिल्ली में है, तो इस तरह से यह घटना आपकी आईजीएसटी बन जाएगी, क्योंकि ये आपका इंडिया के बाहर है, ये इंडिया में है, बीच में कंट्री का बॉर्डर आता है, तो सेक्शन 7 ऑफ आईजीएसटी के मुताबिक ये इंटरस्टेट है और यहां पर आईजीएसटी लगा दिया जाएगा। सब कुछ नेचुरल तरीके से हो रहा है, कहीं कुछ भी तोड़फोड़ करने की जरूरत नहीं है। जो हमसे टकराएगा चूर चूर हो जाएगा, लिख देना यहां पर इसके हेड पर। हमें जीएसटी चाहिए मतलब चाहिए। ध्यान रखना, आपको कोई चीज तब तक नहीं मिलती जब तक आपके मन से आवाज ना आए कि चाहिए ही चाहिए, right? Yes sir. Taxable person कौन होगा? चूंकि ये इंपोर्ट ऑफ सर्विस है और इंपोर्ट ऑफ सर्विस में रेसिपिएंट के कंधों पर भार होता है, बिकॉज सप्लायर पर सरकार का कंट्रोल नहीं होता है, इसलिए यहां पर जो रेसिपिएंट आदमी होगा ना वो जीएसटी का मालिक पेमेंट करके चलता है, ऐसा यहां पर बताया जाता है। और प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक है राधे, हाँ सर जी एकदम ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो L CA liable to pay GST on and moreover it is input tax, it is input tax for L CA, and whatever the amount of GST paid by L CA under reverse charge mechanism, L CA will be eligible to book the credit of the same because it's input tax for L CA, right sir. उसके बाद में क्या ओइडार को कोई एग्जम्पशन है? ना, कोई एग्जम्पशन नहीं है। कंप्यूटेशन, भाई कंप्यूटेशन ऐसे कर देंगे ई कैश लेजर के थ्रू, क्योंकि ये आरसीएम के अंदर लायबिलिटी है, इसलिए ई कैश लेजर से ही आप पेमेंट करना पड़ेगा। You can not use your e credit ledger because it's RCM liability, input tax liability आपकी है। आरसीएम एल सी भरेगा। टाइम ऑफ सप्लाई निकाला जाएगा, ये थर्टीन थ्री है, थर्टीन थ्री ऑफ सीजीएसटी एक्ट है, ध्यान दीजिएगा सीजीएसटी एक्ट। हाँ हाँ, कभी कभी परेशानी हो जाती है, प्लेस ऑफ सप्लाई में भी बारह तेरह नंबर के सेक्शन आते हैं, लेकिन ध्यान दीजिए वो बारह तेरह सेक्शन आईजीएसटी के हैं, इधर टाइम ऑफ सप्लाई में भी सेक्शन बारह तेरह आते हैं, लेकिन वो सीजीएसटी के होते हैं। So please be clear about it. तो वहां पर वही अपनी आरसीएम लग रहा तो पेमेंट डेट और इनवॉइस से इकसठवां दिन विच एवर इज अर्लियर, तो वहां पर आकर बन जाएंगे और प्रोसीजरल पार्ट सारा के सारा एल सी के द्वारा किया। तो ये कोई बड़ी बात नहीं सिखाई मैंने, इंपोर्ट ऑफ सर्विस की जो लिंकेज है दस बार कर चुके हम, तो यहां कोई नया नहीं है। तो यानी कुछ भी आपको एक्स्ट्रा एफर्ट डालने की जरूरत नहीं है जब रेसिपिएंट आदमी यहां पर आपका ये रजिस्टर्ड हो तो। लेकिन अगर मान लीजिए सामने वाला व्यक्ति एक नॉन टैक्सेबल पर्सन है, यानी कि वो एक अनरजिस्टर्ड पर्सन है, मेरे बच्चा मेरे कबूतर, तो वहां पर दिक्कतें आ जाती हैं। अब दिक्कतें क्या आती हैं जरा वो भी सुन लीजिए। एक बात को ध्यान रखना, कोई भी चीज आपको तब नहीं मिलेगी जब वो आपको चाहिए, वो आपको तब मिलेगी जब वो आपको चाहिए ही चाहिए, तब मिलेगी। मुझे जिद है, मुझे जिद है, मुझे यहां जीएसटी चाहिए ही चाहिए, रात चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ तोड़ना पड़े, फोड़ना पड़े, कुछ भी करना पड़े, चाहे प्रबल प्रेम के पाले पड़कर प्रभु को नियम बदलते देखा, कुछ भी करना पड़ जाए पर जीएसटी निकाल कर देना। कुछ लॉ को तोड़ना पड़े, फोड़ना पड़े, कुछ भी करना पड़े, जो हमसे टकराएगा चूर चूर जीएसटी निकाल कर देना। हमने कहा ठीक है जाओ, क्या पूरी आजादी है, हथौड़े लेकर घूमो, किसी प्रोविजन को तोड़ सकते हो, किसी को फोड़ सकते हो, लेकिन जीएसटी ला के देना। हमने कहा ठीक है ला के देंगे, आ जाओ। कैसे एक चेंज किया, बाकी सारा कुछ सेम है। ये सामने वाला व्यक्ति एक नॉन टैक्सेबल, मान लीजिए दस साल का बच्चा है, टेन ईयर ओल्ड किड्स, दस साल का ये एक बच्चा है जो ऑनलाइन गेम खेलता है, पबजी टाइप, सुन रहे हैं पबजी दोबारा आ रहा है, पता नहीं क्या हो गया रहेगा, फ्री फायर, पबजी वबजी। हम्म, तो यहां पर कहते हैं इंपोर्ट ऑफ सर्विस की बात करी जा रही है, ओइडार की सर्विस इंपोर्ट की जा रही है। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं ये ऑनलाइन गेम खेला जा रहा है, ऑनलाइन गेम यहां पर खेला जा रहा है या ऑनलाइन मूवी देखी जा रही है, जो भी है, 10 साल का बच्चा है। चैलेंज क्या आने वाला है, कई सारे चैलेंज आएंगे। देखो जहां भी बात बनती है, सबसे पहले चेक करो क्या ओइडार एक सर्विस है जिसकी बात कर रहे हैं? यस, जैसे गदर एक प्रेम कथा है वैसे ही ओइडार एक सर्विस है, बिल्कुल ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ो, आगे क्या है? आगे है मालिक, <clears throat> क्या ये एक प्रकार की सप्लाई है? सर इंपोर्ट ऑफ सर्विस की हम बात कर रहे हैं, निश्चित तौर पर सर जी ये सप्लाई यहां पर बनेगी या इंपोर्ट ऑफ सर्विस। अगर ये फॉर ए कंसीडरेशन है, अगर ये फॉर ए कंसीडरेशन है तो चाहे बिजनेस पर्पस के लिए हो चाहे personal purpose, mind it, mind it, आपका एक लॉजिक उधार चल रहा था मेरे ऊपर, बताऊंगा आज क्लियर कर दूंगा। यहां पर अगर ये पर्सनल पर्पस के लिए है तब भी ये सप्लाई बनेगी। ये जो बच्चा 10 साल का यहां खेल रहा है, क्या ये इसका बिजनेस पर्पस के लिए ले रहा था ऑनलाइन गेमिंग या ई मूवीज? नहीं सर, ये इसका यहां पर पर्सनल पर्पस था, जाति मामला था, ठीक है, वेरी गुड, पर्सनल पर्पस था जी, पर्सनल पर्पस था। ओके सर, 10 साल का बच्चा यहां पर खेल रहा है और ये इसका यहां पर पर्सनल पर्पस था, वेरी गुड। आगे बढ़िए जरा, आगे क्या बोलता है। एफओसी, क्या यह घटना आपकी यहां पर एफओसी बनेगी या नहीं बनेगी? Free of cost, free of cost अगर है और अगर यह बिजनेस पर्पस के लिए है और रिलेटेड पार्टी से ली हुई है या फिर ये आपके डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन से ली हुई है, तो भाई साहब इसे सप्लाई यहां पर बना दिया जाएगा। यह बात हम अच्छे से जानते हैं, बिल्कुल ठीक है जी। उसके बाद नेचर ऑफ सप्लाई क्या होगा आप बताइए। सप्लायर कहां बैठा है? साहब वो अमेरिका में बैठा हुआ है। रेसिपिएंट कहां है? रेसिपिएंट कहां? इंडिया में रेसिपिएंट। अच्छा, डेस्टिनेशन क्या होगा? लोकेशन ऑफ द रेसिपिएंट होती है सेक्शन 13 सबसेक्शन 12 के मुताबिक। 13 ही लगेगा ना यहां पर आकर, because one of the party situated in India, यहां पर आपकी one of the party situated outside India यहां पर हो रही है, तो इसके चलते हुए यहां पर आपका सेक्शन 13 लगाया जाएगा। Is it okay? Yes sir.
वो बात तो ठीक है कि रेसिपिएंट की लोकेशन पर आकर ये बनेगा, बट समस्या तो यही भाई साहब जी कि रेसिपिएंट की लोकेशन का कैसे पता चलेगा, रेसिपिएंट की लोकेशन का कैसे पता चलेगा, ये तो बता दो कि रेसिपिएंट इंडिया का ही है, रजिस्टर्ड तो है नहीं, नॉन टैक्सेबल है, दस साल का बच्चा है। गौर से देखिए साथ बच्चे को, दस साल का बच्चा। और दूसरा सोचिए, थोड़ा दिमाग को बाहर निकालिए किताब से, एक विदेशी कंपनी ऑनलाइन गेमिंग की सर्विस दे रहे हैं, वर्ल्ड वाइड पबजी खेला जा रहा है, वर्ल्ड वाइड फ्री फायर खेला जा रहा है। यानी कैसे पता लगेगा कितने इंडियन बच्चे खेल रहे हैं, इंडिया के कितने बच्चे खेल रहे हैं, ये कैसे पता लगेगा? माना कि रेसिपिएंट की location will be the will be the place of supply, but how to identify. तो इसके लिए एक नियम बनाया गया कि देखो यहां पर हम कुछ बात कर रहे हैं, इनमें से अगर कोई सी भी दो कंडीशन फुलफिल हो जाती हैं तो आपकी लोकेशन इंडिया मानी जाएगी, तो बच्चे की लोकेशन इंडिया मान ली जाएगी। अगर कोई भी दो कंडीशन, डिवाइस का आईपी एड्रेस अगर इंडिया का है, डेबिट क्रेडिट कार्ड इंडिया का है, बैंक अकाउंट इंडिया का है, फिक्स्ड लैंडलाइन इंडिया का है, सिम कार्ड कोड इंडिया का है, बिलिंग एड्रेस इंडिया का है, लिविंग एड्रेस इंडिया का है, रखो ही तो सही, billing address, living address, device location, आपकी लोकेशन, बैंक की लोकेशन, कुछ भी दो अगर इनमें से इंडिया के मिल गए तो आपकी लोकेशन इंडिया मानी जाएगी, बच्चे की लोकेशन को इंडिया माना जाएगा। ठीक है, यस सर। तो अगर वाकई में बच्चा इंडिया का है तो यहां से दो कंडीशन क्या हो तो कई सारी कंडीशन पूरी कर रहा होगा, तो वैसे करके यहां पर मालिक बात करी जाएगी। ठीक है जी, यहां से पता लग जाएगा। उसके बाद एक और चक्कर यहां पर पड़ेगा। चक्कर यह पड़ेगा कि यार यहां पर जीएसटी का पेमेंट कौन करेगा, टैक्स पेयर कौन बनेगा, टैक्सेबल पर्सन कौन बनेगा? दस साल का बच्चा, practically it is import of services. और हम जानते हैं कि import of service reverse charge mechanism लगता है, recipient liable to pay GST under reverse charge mechanism, और रेसिपिएंट को जीएसटी में रजिस्ट्रेशन भी लेना पड़ता है। यहां चूंकि सप्लायर पे सरकार का कंट्रोल है नहीं, और रेसिपिएंट से 10 साल के बच्चे को फोर्स, जितने बच्चे फ्री फायर पबजी खेल रहे हैं उनको बोलो कि जाइए जीएसटी में जाकर रजिस्ट्रेशन कराइए तब आप पबजी खेल सकते हो, अदरवाइज फिर पेनल्टी वेनल्टी लग जाएंगी। क्या ये प्रैक्टिकली पॉसिबल? सारे बच्चे जीएसटी में रजिस्ट्रेशन है? जी नहीं, बच्चों से ले नहीं सकते, सप्लायर पे कंट्रोल नहीं है। यहां आके भाई साहब ऐसे लटक गए, भाई साहब हमारे बस की नहीं है जीएसटी, हम नहीं कर पा रहे, कलेक्ट नहीं होगा, जीएसटी कलेक्ट नहीं हो पाएगा। हमने कहा याद करो ये क्या किया था, जिद है चाहिए ही चाहिए, अरे जो मर्जी करो चाहिए ही चाहिए। हमने कहा ऐसी बात है तो चलो, हमने कहा बच्चों से तो नहीं ले सकते, बच्चों से तो नहीं ले सकते, लेकिन, लेकिन ये जो सप्लायर है बाहर जो बैठा हुआ है, इसे बुलाएँगे इंडिया। कन्हैया कन्हैया तुम्हें आना पड़ेगा, आना पड़ेगा, वचन जो दिया गीता में वो निभाना पड़ेगा। अरे आजा रे, अरे इधर आइए भाई, अरे जपक, अरे जपक, अरे जपक आइए भाई, जपक, जपक डॉट कॉम यहाँ जा भाई, अरे नेटफ्लिक्स, अरे इधर आ जा भाई, अरे इंडिया में आ जाओ सारे के सारे। करे ना आते, करे ये जीएसटी वरना यहाँ के रजिस्ट्रेशन कराओ, जीएसटी और भैया सारे के सारे यहाँ पे जितने बच्चे खेल रहे हैं गेम उन पर जो अमाउंट बनता है जीएसटी और उस पर वो करे ना आते, करे चन्ना आएगा। अरे हमें बहुत सारे एक्सपीरियंस है, ये पबजी टबजी जितने भी सारे इकट्ठे बंद करने का हमें अनुभव है। पचास पचास एप्लीकेशन एक दिन में बंद करवा देते हैं हम, है ना, धंधा बंद करवा देंगे, चुपचाप आ जाओ यहाँ पे, या तो अपना एजेंट का एड्रेस बता दो यहाँ पे, उससे जीएसटी ले लेंगे हम। है तुम्हारी लोकेशन फिजिकल इंडिया में तो यहां आ जाओ, नहीं तो भैया आना पड़ेगा, आना पड़ेगा, आना पड़ेगा, वरना धंधा बंद। उसको यहां बुलाएँगे, वो यहां पर आकर जीएसटी का पेमेंट करेगा। तो इसका मतलब यह हो गया कि नॉर्मली है, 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 रिवर्स चार्ज के चैप्टर जब पढ़ोगे तो वहां पर एक नई चीज आपको देखने के लिए मिलेगी, क्या कि इंपोर्ट ऑफ सर्विस के ऊपर रिवर्स चार्ज लगता है, लेकिन एक सिचुएशन को छोड़कर कि अगर सर्विस हो OIDAR की और लेने वाला हो अनरजिस्टर्ड पर्सन, तो वहां रिवर्स चार्ज नहीं लगता, बल्कि सप्लायर को ही यहां पर आना पड़ता है। ऐसे करके वहां पर बात करी जाती है मेरे बच्चा। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? हां सर जी आ गई, और कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। वेरी गुड। जब बात हम्म, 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 अच्छा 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 अच्छा, इसमें भी एक चक्कर पड़ जाता है। जो विदेशी लोग हैं उनमें भी ये चक्कर पड़ेगा कि भाई साहब आएगा कौन सा है तो बताओ। <laughs> देखो यहां ये इंडिया है, ठीक है, यहां भाई साहब आपका ये इंडिया है, और ये जो लोग हैं ये बाहर के हैं। एक अमेजन है और एक एबीसी इनकॉर्पोरेशन है। सर्विस देती है एबीसी इनकॉर्पोरेशन और बिलिंग घूम कर आती है ऐसे ऐसे करके, या पेमेंट कलेक्ट करती है अमेजन, लेकिन सर्विस देने वाली बैकएंड पर यह है। तो दो दो लोग इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो किसको बुलाओगे? Who is liable to pay GST? तो हमने कहा भैया जिसके कंधों पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो, अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी अमेजन के ऊपर है तो अमेजन को आना पड़ेगा, और सर्विस की responsibility, terms and conditions, quality, payment जो भी है, मतलब अगर खराब सर्विस दी तो मुकदमा किस पे करेंगे, अमेजन पे या एबीसी पे, जिस पे भी मुकदमा करेंगे, who is responsible for the services, वो यहां पर इंडिया में आएगी और आकर उसे अपना यहां पर मालिक रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा और जीएसटी का पेमेंट करेंगे। जो, जो सेक्शन 14 आपका पेंडिंग पड़ा है, उस सेक्शन 14 में बस यही बात बतलाई गई है कि इंडिया में कौन आएगा। अब समझ में आया कि सेक्शन 14 क्या बोलती है कि OIDAR के संबंध में जब ऐसी स्थिति होगी कि रेसिपिएंट एक अनरजिस्टर्ड व्यक्ति होगा, नॉन टैक्सेबल पर्सन होगा, तो वहां पर कौन सी वाली कंपनी इंडिया में आएगी, यही बताता है सेक्शन नंबर 14। टैक्सेबल पर्सन कौन होगा? सप्लायर ही टैक्सेबल पर्सन होगा मालिक। जपेक डॉट कॉम वही यहां पर होगा, आरसीएम ना लगेगा, एनसीएम ही लगाया जाएगा। यहां आरसीएम जैसी कोई बात हो ही नहीं सकती है, रेसिपिएंट सब जीएसटी ले ही नहीं सकते हैं। अब सुनो एक और शानदार वाली बात, यहां तक तो घसीट कर ले आए, टैक्सेबल पर्सन तक घसीट कर ले आए कि यहां जीएसटी मिलेगा, मिलवाएंगे, दिलवाएंगे, चिंता मत करो। लेकिन कहां कहां से रोकोगे? यहां से तो बच गए हो, आगे कैसे बचोगे? आगे आ जाओ, आगे आएगा आपका एग्जम्पशन का चैप्टर। पांचवें बॉक्स पर आकर यहां क्या लिखा है, यहां एक एग्जम्पशन आपको पढ़ने के लिए मिलेगी कि अगर सप्लायर है आपका बाहर का और जो सर्विस लेने वाला है वो एक इंडिविजुअल है जो पर्सनल यूज के लिए सर्विस लेता है, या एक ट्रस्ट है या एक गवर्नमेंट है, एक ऐसी एग्जम्पशन मिलेगी। तो यहां पर हम जीएसटी बेसिकली एग्जेम्प्ट कर देते हैं, जीएसटी एग्जेम्प्ट कर देते हैं। अब जरा फोकस बनाइएगा मात्र इसके ऊपर प्लीज, कि अगर यह व्यक्ति एक इंडिविजुअल बाहर से सर्विस इंपोर्ट करता है फॉर पर्सनल पर्पस तो उसे एग्जेम्प्ट कर देते हैं। और शायद ये बात मैं आपको डे वन से बता रहा हूं, ये बात डे वन से बता रहा हूं कि अगर सर्विस इंपोर्ट की जाती है फॉर पर्सनल पर्पस तो उसे एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है। अब ये जो था, अब जो ओइडार की सर्विस थी ये भी इंपोर्ट ऑफ सर्विस में आ रही थी और इसे इंपोर्ट करने वाला एक छोटा बच्चा था जो पर्सनल पर्पस के लिए कर रहा था। तो इसका मतलब ओइडार की जो सर्विस है वो यहां पर आकर आपकी एग्जेम्प्ट हो जाएगी। लो भैया, यहां पर आकर ऑटोमेटिकली मारी जाएगी because this is import of service imported by individual for personal use, खत्म, एग्जेम्प्ट। लेकिन हमारा टारगेट क्या चाहिए? मतलब चाहिए, चाहिए मतलब चाहिए, जीएसटी चाहिए मतलब चाहिए, हमें कुछ नहीं पता, लेके आओ। हमने कहा ठीक है, तो तोड़ो फोड़ो जो मर्जी करो। हमने एक प्रोवाइजो क्रिएट कर दिया। जब एग्जेम्पशन का चैप्टर पढ़ाऊंगा तो ये प्रोवाइजो लिंक होगा, ये प्रोवाइजो लिंक वहां पर करवाया जाएगा मालिक कि भाई साहब कि सुनिए सुनिए सुनिए, माना कि ये बात सही है कि पर्सनल पर्पस के लिए अगर आप लेकर आते हो तो ठीक है, एग्जेम्पशन मिलेगी, लेकिन this exemption will not be applicable on OIDAR services, will not be applicable on OIDAR when it is imported by unregistered और नॉन टैक्सेबल पर्सन। अगर छोटी बात करूं तो जो 10 साल का बच्चा था वो बच्चा अगर इंपोर्ट करता है तो एग्जम्पशन नहीं दी जाएगी। प्रबल प्रेम के पाले पड़कर प्रभु को नियम बदलते देखा, और आज बदल दिया नियम, आज नियम यहां पर बदल दिया मालिक, आज नियम बदल दिया कि वैसे तो import of service for personal purpose आपकी एग्जेम्प्ट होती है, परंतु मेरा उद्देश्य यहां कुछ और चल रहा था, मुझे इतने बड़े सेक्टर पे जीएसटी चाहिए था, तो आज यहां पर भाई साहब ये चाहिए मतलब चाहिए ही चाहिए। तो आज इस एग्जम्पशन को मना कर दिया कि ये एग्जम्पशन हम नहीं देंगे, मतलब यहां पर जीएसटी लगाया ही जाएगा, हर हाल में लगाया जाएगा। अब मैं आपको एक पेंडिंग क्वेरी का लॉजिक देता हूं। आपने मुझसे क्वेश्चन किया था एक दिन कि सर देखिए, यहां बोलते कि अगर कोई सर्विस कंसीडरेशन के साथ ली जा रही है, अगर कोई सर्विस कंसीडरेशन के साथ ली जा रही होती है, ये मतलब बिल्कुल वैसे ही मुझे क्या याद आ रहा, थ्री इडियट का एक डायलॉग याद आ रहा है। मूवी के शुरुआती दौर में आमिर खान ने तर्क दिया था कि वो इतना महंगा पेन बनाया तो स्पेस में तो वो पेंसिल भी चल सकती थी ना, इतने सारे पैसे बच जाते। तो उनके जो वीर सहस्रबुद्धि थे वो जवाब नहीं दे पाए थे उसका। जब कहानी का अंत हो रहा होता, मूवी एंड में होती, तो वहां पर बताते कि देखो मैं तुम्हारी क्वेरी का जवाब देता हूं कि अगर पेंसिल लेकर जाते स्पेस में, उसकी जो ये नोब टूट जाती है अगर, तो वो घूमती रहती, किसी की आंख में घुसती, किसी के नाक में घुसती, इसलिए पेंसिल का उपयोग ऊपर नहीं हो सकता है। ऐसे आज मैं आपको यहां बता रहा हूं जो डे वन पर आंसर नहीं कर सकता था, आज कर पाने की स्थिति में हूं। बस इतना बोल दिया था कि भाई OIDAR की सर्विस आएगी, उसके साथ लिंक करके बताऊंगा कैसे कि अगर एक सर्विस हम इंपोर्ट करते हैं और वो पर्सनल पर्पस के लिए होती है, भाई साहब वो, वो पर्सनल पर्पस के लिए आपकी होती है, तो उसे सप्लाई कहा जाता है। बिल्कुल ठीक बात। पर मैं आगे बताता था कि जब एग्जम्पशन पढ़ेंगे तो इसको एग्जेम्प्ट भी कर दिया जाता है। जब एग्जम्पशन पढ़ेंगे तो इसको एग्जेम्प्ट भी कर दिया जाता है, यहां पर जीएसटी नहीं लिया जाता। यहां तुम्हारा क्वेश्चन यह था कि जब एग्जेम्प्ट ही करना था तो फिर आपने इसे यहां पर सप्लाई ही क्यों बनाया? इससे तो बेहतर था कि सप्लाई ही ना बनाते, ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। आप इसे सप्लाई ही मत बनने देते, सप्लाई ही नहीं बनता तो फिर एग्जम्पशन की कोई बात ही नहीं आती निकल के सामने मालिक, है कि नहीं बताइए, बोलो ना प्लीज।
अब आया समझ में? अगर मैं आज इसे यहां से काट दूं, पर्सनल पर्पस को यहां से काट देता हूं और कहता हूं कि नहीं बिजनेस वाले अगर बिजनेस के लिए लिया है तो ही सप्लाई बनेगा, तो मालिक आज आप OIDAR पर यह जीएसटी कलेक्ट नहीं कर। दस साल का बच्चा जो सप्लाई ले रहा है, इंपोर्ट ऑफ सर्विस कर रहा है फॉर पर्सनल पर्पस, वो सप्लाई ही नहीं बनता, तो आप जीएसटी कलेक्ट नहीं कर पाते। इन्होंने क्या किया कि इनिशियल लेवल पर इस घटना को सप्लाई बनाया और सप्लाई बनाने के बाद फिर इसके दो फाड़ कर दिए कि अगर ये OIDAR के लिए बच्चा ले रहा है तो तो एग्जेम्प्ट नहीं है, बाकी सब केस में इसको एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। अगर बच्चा पर्सनल पर्पस के लिए ले रहा है तो तो एग्जम्पशन नहीं है, तो तो टैक्स लगेगा, अदरवाइज एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। I hope बात समझ में आ गई होगी मालिक कि क्यों इसे पर्सनल पर्पस होने के बावजूद भी सप्लाई बनाया गया था। कंप्यूटेशन वैल्यू, कंप्यूटेशन वही value into GST rate, normal तरीके से कंप्यूट करके चलेंगे, अब तो मामला खत्म हो लिया। आरसीएम, इंपोर्ट ऑफ सर्विस पे नॉर्मली आरसीएम लगता है, लेकिन अगर OIDAR की सर्विस इंपोर्ट की जाती तो वहां पर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म आपका नहीं लगाया जाएगा। और टाइम ऑफ सप्लाई वही इनवॉइस कंप्लीशन डेट, क्योंकि एनसीएम लग रहा है, नॉर्मल चार्ज लग रहा है, रिवर्स चार्ज के प्रोविजन मत लगाइएगा भाई साहब, रिवर्स चार्ज ना लग रहे हैं यहां पे, नॉर्मल प्रोविजन आपके एप्लीकेबल होंगे। प्रोसीजरल पार्ट, इनवॉइस वगैरह जो भी जपेक डॉट कॉम के द्वारा इश्यू किया जाएगा और वही नॉर्मल तरीके से पेमेंट इनका करवा दिया जाएगा। तो इस प्रकार से कहां कहां पर हमें उंगली टेढ़ी करनी पड़ी मैं आपको बता रहा हूं। देखो टेढ़ी करनी पड़ी उंगली हमें, सबसे पहले यहां पर लिखना पड़ा कि भाई साहब पर्सनल पर्पस के लिए अगर लाओगे तो भी सप्लाई बनेगा, ये OIDAR की वजह से ही लिखा गया था। फिर हमें उंगली टेढ़ी करनी पड़ी कि भाई ये बताओ कि रेसिपिएंट को ढूंढोगे कैसे, तो ढूंढने के लिए यहां पर यह बताया कि अगर इनमें से कोई भी दो कंडीशन सेटिस्फाई होंगी तो यहां पर इसको मान लिया जाएगा। फिर समस्या आई कि जो विदेशी लोग हैं ये कई सारे इन्वॉल्व हो सकते हैं, तो उनमें से कौन से को इंडिया बुलाओगे, तो जिसकी अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबिलिटी की वो इंडिया आएगा। फिर टैक्सेबल पर्सन का चक्कर पड़ा कि टैक्स कौन भरेगा, तो बताया भैया आरसीएम नहीं लगेगा, उसी को यहां पर बुलाएंगे, वही टैक्स यहां पर आकर भरेगा। फिर एग्जम्पशन की बारी है कि भैया एग्जम्पशन में पर्सनल पर्पज के लेकर आते तो वो इंडिविजुअल के द्वारा तो एग्जेम्प्ट हो जाता, तो उसके लिए एक प्रोवाइजो क्रिएट किया कि भैया इसे एग्जेम्प्ट नहीं करेंगे। क्यों हो रहा है सब? क्योंकि जीएसटी चाहिए मतलब चाहिए, दैट्स it. कंप्यूटेशन नॉर्मल तरीके से, आरसीएम ना लगेगा, एनसीएम लगेगा, टाइम ऑफ सप्लाई एनसीएम के हिसाब से, और बाकी सारा काम नॉर्मल तरीके से यहां पर किया जाएगा। और प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, ठीक है ना मालिक?